दोस्तों यदि आप भी अपने WhatsApp पर लॉक लगाना चाहते हैं और चाहते हैं कि आपके WhatsApp के call आपके WhatsApp के photo, विडियो चैट कोई भी अन्य ब्यक्ति न देखे तो आपको जो तरीका मैं इस वीडियो में बताने वाला हूं बिलकुल अच्छा तरीका है नया तरीका है और आप इस पर मांग रहा है देखिए मैंने जैसे ही finger टच किया मेरा वाट से खूल गया दोस्तो इसे कैसे आप अपने फोन में लगा सकते हैं तो यहां पर आपको three dot मिलेगा इस पर आपको click कर देना है setting के option पर click कर देना है यहां पर account के option पर click कर देना है ठीक है यह तीन चीज़ा आपक का option यहां पर मिलेगा fingerprint log का option मिलेगा इसे आप on कर दीजिएगा चलिए मैं इसे off करके फिर से दोबारा आपको दिखाता हूँ देखिए यहां पर fingerprint मेरा lock off है यहां पर हम ok करते हैं और इसे हम जैसे ही on करेंगे तो यह हमारा finger sensor मांग रहा है यहां पर हम click कर दिए यह हमारा ह हो गया यहां पर दोस्तो automatically lock आप तुरत मतलब की जैसे ही आप phone रखेंगे तो तुरत lock हो जाएगा यदि चाहते हैं कि एक minute के बाद lock हो तो इस एक minute वाले पर आप select कर लेजिए यदि चाहते हैं कि 30 minute के बाद lock हो तो 30 minute पर select कर सकते हैं दोस्तो तुरत वाला सबसे बेहतर है ताकि आपका जब भी phone आपके हाँ से मेना हो तो तुरत वो lock हो जाए तो दोस्तो यहां पर notification में content दिखाएं नए message के notification में भेजने वाले का नाम और message का preview देखें दोस्तो इसे भी आप इसे off होगा तो इसे आप on जरूर कर लिजिएगा इसे क्या होगा दोस्तो की जब भी आपके mobile पर notification आएगा तो उसको उपर तो सो करेगा बट उसे कोई open नहीं कर सकता है इसे आपको पता चलता रहेगा कि आपका notification आया है लेकिन उसे कोई खोल नहीं सकता है तो दोस्तो इस तरह से आप अपने whatsapp में lock लगा सकते हैं यदि lock लगाने में कोई भी दिख्कत या प आंदे मातरम